उत्तर प्रदेश के जला बरेली में साध्य प्राची का बयान सीयम योगी डिप्टी सीयम के से प्रसाद मौर रहे हैं संसकारी और बेहद मिनम्र रुपस्वाग के हैं अखिलेश का डिप्टी सीयम पर टिपड़ी उनके संसकार हिंता का परीचा है पूरे देश और प्रदेश में हो रही उनके बर बयान के अलोचना निंदनीय है राहूल गांधी के कैम्बरेज में दिये एक बयान पर साध्य प्राची ने आड़े हातों लिया कहा राहूल गां देखें बाबा विश्वनात मंदिर हमारा था हमारा है और हमारा ही रहेगा प्रूफ पूरी दुनिया देख रही है बाबा विश्वनात मंदिर पर जो प्रूफ निकल रहे है शिवलिंग बहुत सारी मंदिरों की आकरतिया महा पर निकल रही उससे निश्चित्रोप से पूरा देश जानता है लेकिन हां कुछ लोग सच को छुपाने का प्रियास कर रहे है खुश्बू कभी आ नहीं सकती खुश्बू कभी आ नहीं सकती कागज के फूलों से सच कभी छुप नहीं सकता जूटे उसुलों से तो ये सच है के बाबा विश्वनात हमारे थे हमारे हैं हमारे ही रहेंगे और एबात ग्यान व्यापी इनके पूर्खे उर्दू चाड़ते चाड़ते मर गई ग्यान व् वो मंदिर था मंदिर है मंदिर ही रहेगा तु जो लोग बेगम में बीबी में बक्री में अंतर ना समझ पाए वो सिविलिंग और फवारे में अंतर समझा रहें देश को चार सो साल पहले बिजली क्या उन लोगों ने बिजली नहीं थी फव्वारा क्या फूक मार करके चालू किया था तो इसलिए इन लोगों के इन तथ्यों में कोई सच्चाई नहीं है अब मान नहीं है कि इस तरीके से सिब्लिंग के उपर हाथ दोई जा रहे थे तुर्णा तरह जा रहा था कहीं न करें ये हिंदू समाज को अपमानित करने का एक गहरा सडियंत्र था बहुत इनके सोची समझी साजिस थी जिन लोगों ने हमारे मंदिर को बाबा विस्वनाथ को तोड करके महापर ये मस्जिद बनाने का काम किया महाई ये वजू कर रहे है हाथ पैर दो रहे है गंदे वहापर पाने डाल रहे है हमारे शिवलिंग के उपर इनका ये गहरा शडियंत्र था बहुत सोचे समझी साजिस थी उसके तहत ये कारी कर रहे थे उसपर अधिकार भी तो हमारा होना चाहिए कोई बात ने आभी जरा बाबा विश्वनात के मंदिर का आभी हल निकलने दो देरे देरे ताज महल का भी हो जाएगा कुछ और में आथ निऊज पेपर ने अकभार में आया है कितने मंदिरों के मंधिरों के महा पर वे उनके चित्रकारिया और बहुत सारे जो मंधिरों के हमारे शिवलिंग हैं जो कलाक्रितिया है वहाँ पर मिल रही है तो यह जूट नहीं, यह सच्चा ही है हमारे मंदिरों को तोड़ने का काम मुगलों ने बड़ी सोची समझी साजिस के तैट एक शरियंत्र के तैट किया वो हमें वापिस चाहिए हमरा अधिकार है कुछ मुस्लिम नेता कर रहे कि अगर ऐसा हुआ जो बाबनी में एक ताइम तो हम सांत रहे पर अब सांत नहीं रहेंगे वो ऐसे हम की बाबनी तो हमने को खोड़ी और हमने को नहीं जाना देखिए मैं मेडिया के माध्यम से वैसे मैं इस तरह की कोई बात नहीं कर रही थी सुन रही थी कि यह किस इस तर तक गिर सकता है ओबेसी यह देश के अंदर हिंदुस्तान के मैं सभी एजेंसियों से निवेदन करना चाहती हूँ कि इसकी जरूर नजर रखी जाए ओबेसी पर यह देश के अंदर ग्रहयुद कराना चाहता हाँ तो आतंके को उमर केद होनी चाहिए इनको फासी मिननी चाहिए वाई और यह केवल भारती जनता पार्टी में ही हिम्मत है जो आतंके को सज़दे रही है कल सदन में अकलेश यादब में पुपन्ते की सब्पाज मौरीजदे जो साइस्थे माल की क्या लग था यह वो न चीह था देखें मानने हमारे डिप्टी सीम साब हो या सीम साब हो उत्तर प्रदेश की जनता जानती कितने संसकारित, कितने सब्वे कितने शुजील, कितने विनम्र है अखिलेश ने जो कल परीचे दिया वो उसकी संसकार हिंता का परीचे पूरे प्रदेश में ने देश में थुथू हो रही है उनमें संसकार नाम की कोई चीज नहीं है, इसलिए इससे ज़्यादे में कुछ नहीं करूँ अखंड भारत की बात चल लई है तो पन खारिशस का कहना पंदरा ताल में हम अखंड भारत बना लेगे देखे राश्टी स्वेम सेवक संग ने जो कहा वो किया और रही बात अखंड भारत की अखंड भारत तो ये बनेगा निश्चित रूप से बनेगा मोदी जी के साशन में ही बनेगा हिंदुस्तान हमारा था हमारा है अखंड भारत भी हमारा ही रहेगा